मेरा दोस्त, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं वास्तव में कुछ खास बात करना चाहता हूं। Ramzan Kareem की पहली सहरी। Ramadan दुनिया भर के मुसलमानों के लिए आशीर्वाद और आध्यात्मिक विकास से भरा महीना है और पहली सहरी एक अविश्वसनीय रूप से महत्वपूर्ण क्षण है। यह तब होता है जब हम सुबह होने से पहले उठकर अपना प्री फास्ट भोजन करते हैं और आने वाले दिन के लिए खुद को तैयार करते हैं। कल्पना करें कि आप सुबह के शांत घंटों में जाग रहे हैं, फिर भी थोड़ी नींद महसूस कर रहे हैं, लेकिन आने वाले दिन के लिए उत्साहित हैं। आप अपने परिवार या प्रियजनों के साथ बैठकर स्वादिष्ट सुहूर भोजन का आनंद लेते हैं। यह हमारे शरीर को पोषण देने और हमारी आत्माओं को कृतज्ञता से भरने का समय है। जैसे ही सूरज उगना शुरू होता है, हम अल्लाह के साथ शांति और जुड़ाव की भावना महसूस करते हुए फज्र की नमाज अदा करते हैं। हम सूर्यास्त तक भोजन, पेय और अन्य शारीरिक जरूरतों से परहेज करते हुए अपना उपवास शुरू करते हैं। यह आत्म अनुशासन, सहानुभूति और चिंतन का समय है। Ramadan के दौरान हम न केवल शारीरिक इच्छाओं से दूर रहने पर ध्यान केंद्रित करते हैं, बल्कि आत्म सुधार, दान और अल्लाह के साथ अपने रिश्ते को मजबूत करने पर भी ध्यान केंद्रित करते हैं। यह हमारे आसपास के लोगों के प्रति अधिक जागरूक, दयालु और उदार होने का समय है। Ramzan की पहली सहरी एक खूबसूरत सफर की शुरुआत की तरह होती है। यह पूरे महीने के लिए माहौल तैयार करता है और हमें आत्मनियंत्रण, कृतज्ञता और आध्यात्मिकता के महत्व की याद दिलाता है। इसलिए जैसा कि हम इस धन्य महीने की शुरुआत कर रहे हैं, आइए प्रत्येक सहरी, चिंतन के प्रत्येक क्षण और अल्लाह के करीब बढ़ने के प्रत्येक अवसर का आनंद लें। यह Ramadan हम सभी के लिए शांति, आशीर्वाद और आध्यात्मिक संतुष्टि का स्रोत हो। इस यात्रा में मेरे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद और मैं अपने चैनल पर आपके साथ Ramadan के बारे में और अधिक जानकारी साझा करने के लिए इंतजार नहीं कर सकता। नीचे दिए गए टिप्पणियों में अपने अनुभवों को लाइक, सब्सक्राइब और साझा करना न भूलें। आपको और आपके प्रियजनों को Ramzan Mubarak.